मैं हो अपका faculty अने सवनोने आज हम discuss करने वाले किस थरह से हम port address transmission मतलब PAT करा सकते हैं देखें शुरू में हमने देखा था static net करवाना बाद में हमने देखा dynamic net करवाना इसके अंदर हमने अपने ISP से या फिर अपने service provider से या आयना से हमने हमने एक IP address purchase किया जो की पूल की रेंज थी जो की पब्लिक के लिए दिख होता लेकिन नाओडेज हमें एक ही IP के उपर अपने सभी network के PC's को internet अगर access करवाना रहा हम उसके लिए आपके पास एक थर्ड टाइप का solution है जिसे हम कहेंगे और लोड या जिसे हम कह सकते पूर्ट एड्रेस ट्रांसलेशन और लोड एड पूर्ड एड्रेस ट्रांसलेशन इस नतिंग बड़ द सेम जिसकी उपर हम सिर्फ एक ही 2.0.0.1 यह मेरे इस राउटर पर कॉन्फिग करें अभी इससी आई-पी के थू मैं अपने सभी PC को इंटरनेट एक्सेस दिलाने वाला हो ओके शुरू करें जैसे कि दिख पार मैं अपने नासी राउटर पर आगया यहां पर अगर मैं टाप करूँ शू आई-पी नैट ट्रांसलेशन नतिंग इस देव अगन शू रनिंग कांफिगेशन करके दिखा दू किसी बी तरह का फास्टर इथनेट 0-0 पे इंसाइड आउटसाइड नहीं नदर आ रहा है सीरिल पर भी कुछ नहीं है और ना ही किसी तरह की हमने पूल ना ही लिस्ट कांफिगर किये सो फॉर्स अफॉल लेस्ट कांफिगर टर्मिनल देखिए ओवर्लोड करने के लिए बिस टेफ विल्कुल ही वही से परफम करने जिस तरह से हमने डायनामिक नैट पूल यहां पर मुझे कमांड टाप करें आई पी नैट फूल पूल को में वही नाम देता हूँ एच्पी जैसे हमने पिछली बाद दिया था कॉर्शन माग ओके यहां पर स्टार्ट एड्रेस मेरे पास सिर्फ एक ही आई पी है जो अल्रे में अपने आउटर पर कांफिग पर किया है सिर्यल 0-0 फे तो मैं उसी का आई पी देता हूँ 122.0.0.1 ओके सो 122.0.0.1 स्पेस देके कुश्चन माग अब भी मुझे पूछा जा रहा है कि मेरा एंड रेंज का है तो जो मेरी स्टार्टिंग नमबर है ना वही मेरा एंड नमबर रहने वाला है सो मैंने दो अमनतर उसका सब्डेकर 255.0.0.0.0 ही आने वाला है यह पे हम टापि करेंगे 255.0.0.0.0, कमान गमेंस्ट इस पूल को नाम दिया स्तार्टिंग रेंज का आई-पी वही होगा और्थिंग रेंज का आई-पी वही होने वाला है साथिसा अध हमने नेट मार्क second हमें एक ACL form करना है तो ACL number चलो हम 50 ही लेते हैं ताकि मेरे standard ACL बन जाए उसके बाद में मुझे permit करवाना था so I am type of permit मेरा जो locally connected netto के जैसे कि हमने पहले discuss किया था 10.0.0.0.8 वाला netto के okay 10.0.0.0 उसके बाद में उसका वाल काड as we discussed 0.255.255.255 is our wildcard number enter तो हमारी दूसरी कमांड भी complete होगी थर्ड स्टेप में हम इस पूल को अपने इस ACL के साथ patch करवाएंगे okay for that purpose I have to run a command IP NAT okay then मुझे करवाना है inside के लिए okay source मेरा क्या रहने वाला है list okay again list is nothing but the ACL number जो आपने बना है तो मैं चाहता कि 50 उसके बाद में पूल जैसे कि आप देख वारों यह बिल्कुल हम same step perform कर रहें जो अल्रेडी हमने perform की हुई हमारी डायनामिक नैटिंग के अंदर तो चले जादा वक्त ना गुजारे हम पूल को नाम देते थे HP finally पिसली बार हमने इस step पे एंटर किया था okay if you remember if you replay the video you will see हमने यहां तक करके एंटर प्रेस किया अभी मुझे सिर्फ आगे एक एक्स्टा कमांड रहागा नहीं है जो कि है ओवरलोड एंटर बस यह वो कमांड अलग है आखिर में सिर्फ ओवरलोग लगा दीजिए आपका यह ओवरलोड मतलब पूर्ट आदे टांस्टेशन हो गया सबसे पहले हमने पूल बनाया एक ACL बनाया second step में third step में हमने पूल और ACL को पैच करवाया but with the extra कमांड known as an overload okay after pressing enter आगे के मांड फास्ट इथरनेट 0-0 पर हम IP NAT इंसाइट करवाते हैं जो कि हमने अल्रीड किया हुआ है उसके बाद मैं exit करके बाहर आ गए इंटरफेस सीरियल 0-0 पर हम करते है आपी नैट आउसाइड एंड कंट्रोल जेड शो रणिंग कॉन्फिकेशन जैसे क्या अग दिपार हो यहां पर हमने फास्ट इथरनेट 0-0 पर आईपी नैट इंसाइड करवाया है जिरो सीरियल 0-0 पर आईपी नैट आउसाइड करवाया है यह मेरी वह पूल का नाम hp यह हो मेरा पैच जिस पर हमने पूल और ACL के साथ पैचिंग करवाय थी और यह मेरा ACL लिस्ट इस एट क्लियर नाव शो आईपी नैट ट्रांसलेशन करके देखेंगे कि इसी तरह का ट्रांसलेशन अभी फिलाल तो नहीं है कि हम क्विक्ली अपने PC सेट पर जाएंगे लप्टप से हम वह यूर को एक्सेस करेंगे जिसको हमने एक्सेस किया था तू वाला नाव इस एबल तो इस्टाविश कनेक्शन यह वाला PC 22.0.0.2 एंटर यह भी एक्सेस कर पा रहा है मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ बाकी के जितने भी PC जे उन सभी के उपर हम सेम यॉरल को एक्सेस कर वांगे नाव इस अबल तो एक्सेस देन लास्ट बट नॉट लिस्ट कुल मिला के मेरे चार PC फिलाल इंटरनेट कनेक्शन एस्टाबिश कर रहें ना ओवरलोड या फिर port address translation का फाइदा यह है कि जब भी मैं यहां पर IP net translation command run कर रहा था हूँ यू इल आवजर बले ही मेरे local inside पर IP अलग-अलग क्यों ना हो मतलब यह मेरे locally connected PC के IP जे respectively 100, 101, 102 & 3 जो मैंने अभी-अभी URL के से access किया जो कि एक ही port मतलब TCP port, port number 80 के साथ मतलब मेरे URL के साथ connectivity establish कर रहें लेकिन observe करने वाली बात यहां पर यह है जब वह बाहर निकल रहा है ओके translate होते वक्त इन चारो ही PC का इन चारो ही locally connected PC का translate number एक ही है वन वन एन वन ओके सो यह थी कमान किस तरह से हम ओड़ कर सकते हैं फिलाल के लिए इतना ही आने वाली वीडियो के लिए जरू देखे हमारे YouTube चैनल के लिए मैं आपका faculty गने सब्सक्राइब आने वाली वीडियो के लिए वीडियो के लिए वीडियो के लिए बाए